आदर, अदाब, अभिनंदन, आभार, नमस्कार। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूँ सभी का SHUBHAM SHIKSHA के इस यूट्यूब चैनल पे। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, कुशल मंगल होंगे। So welcome to the third lecture on Nishchay series physics. इसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं fundamental forces of nature. और ये सभी जो टॉपिक हैं वो कहाँ से आ रहे हैं? आपके फर्स्ट चैप्टर फिजिकल वर्ल्ड से। ये तीन टॉपिक मैंने उठाया, पहला कि साइंस क्या होता है, दूसरा फिजिक्स क्या होता है, और तीसरा आज ये fundamental forces of nature आपके फर्स्ट चैप्टर फिजिकल वर्ल्ड से, 11th class book NCERT first chapter. ठीक है, चलिए तो आज हम लोग बात करेंगे मेनली ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स के बारे में, आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स और वीक न्यूक्लियर फोर्स के बारे में बात करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। fundamental forces of nature देखिए क्या है। In the microscopic world beside the gravitational force we encounter several kind of force, जैसे कि मस्कुलर फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स जो कि आपका दो बॉडी के बीच में लगता है, फ्रिक्शन, ठीक है, फ्रिक्शन भी क्या है, एक तरह का सरफेस इन कॉन्टैक्ट नहीं कॉन्टैक्ट फोर्स है। ठीक है, the force exerted by compressed और इलोंगेटेड स्प्रिंग, ठीक है, स्प्रिंग फोर्स, स्ट्रिंग फोर्स, रोप का tension, the force of buoyancy and viscous force, ये सभी आपके फंडामेंटल फोर्स के बारे में आप पढ़ते हैं। लेकिन मेनली जो हम लोग को पढ़ना है वो है पहला ग्रेविटेशनल फोर्स। वो कहता है, देखिए, gravitational force is the force of mutual attraction between any two object by virtue of their mass. अपने मास के अकॉर्डिंग जो अट्रैक्शन होता है किसी दो ऑब्जेक्ट के बीच में, उसको बोलते हैं हम लोग gravitational force. It is a universal force. क्या है ये? एक यूनिवर्सल फोर्स है। Every object experience this force due to every other object in the universe. हर एक ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के कारण यह फोर्स एक्सपीरियंस करता है, लेकिन हम लोग को महसूस नहीं होता है क्योंकि इसका क्वांटिटी काफ़ी कम होता है, मैग्नीट्यूड काफ़ी कम होता है। All object on the earth for example experience the force of gravity due to the earth. Earth का ग्रेविटी फील करता है सब कोई जो भी धरती पे है। In particular gravity governs the motion of the moon and artificial satellite around the earth. आपका जो ग्रेविटी है वही गवर्न करता है मून के पाथ को और आर्टिफिशियल सैटेलाइट के अपने around, motion of the earth को, प्लेनेट अराउंड द सन को, and of course the motion of body falling from the earth. Falling जो अर्थ पे गिरते हैं, जो बॉडी गिर रहा है उसके मोशन से लेकर के सन के अराउंड जो मोशन हो रहा है प्लेनेट का, उसका आपका मोशन ऑफ अर्थ हो गया, या अर्थ के अराउंड जो आपका मून का और आर्टिफिशियल सैटेलाइट का जो हो रहा है, वो सभी का जो है ग्रेविटेशनल क्या करता है, काउंट करता है इन सभी को। ठीक है, अच्छा, it play a key role in the large scale phenomena of the universe such as formation and evolution of star, galaxy and glacial cluster. इन सभी में इसका की रोल होता है, इसके फॉर्मेशन में भी, किसका किसका फॉर्मेशन, स्टार के एवोल्यूशन में, गैलेक्सी या गैलेक्टिकल क्लस्टर के फॉर्मेशन में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है आपका इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। वो कहता है, देखिए देखिए हम लोग इसमें डेप्थ में नहीं जा रहे हैं, बस एक ओवरव्यू ले रहे हैं कि क्या क्या फंडामेंटल फोर्सेज उनके बारे में, इसके बारे में और आगे पढ़ेंगे। ठीक है, जैसे आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स नहीं पढ़िएगा, लेकिन वहाँ पढ़िएगा ट्वेल्थ में जाके फर्स्ट चैप्टर। ठीक है ना, देखिए electromagnetic force is the force between charge particle. जो चार्ज पार्टिकल के बीच में फोर्स लगता है उसको बोलते हैं हम लोग electromagnetic force. In the simpler case when charges are at rest the force is given by Coulomb law. जब चार्ज रेस्ट पे होता है फोर्स को बोलते हैं हम लोग कूलम लॉ से निकालते हैं। Attractive for unlike charges and repulsive for like charges.
Charge in motion produce magnetic effect and magnetic field given rise to the force of moving charge. देखिए जो चार्ज मोशन मूव, जो मूव, मूवमेंट करता है जो चार्ज, वो आपका मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करता है and give rise to the force of a moving charge, और आप एक मूविंग चार्ज के फोर्स को जनरेट करता है। Electrical and magnetic effect are in general inseparable. Electrical effect को आप मैग्नेटिक इफेक्ट को आप अलग अलग सेपरेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Hence the name electromagnetic force, इसलिए नाम दिया गया उसका इलेक्ट्रो और मैग्नेटिक फोर्स साथ में, ठीक है। Like the gravitational force, electromagnetic force act over a large distance and does not need any intervening medium. कोई मीडियम नहीं चाहिए इसको, ठीक है, इंटरवेंशन के लिए कोई मीडियम नहीं चाहिए और ये ग्रेविटेशन से ज़्यादा लार्ज डिस्टेंस तक ये लगता है। It is enormously strong compare to gravity. Gravity के मुकाबले कितना स्ट्रॉन्ग है देखिए, पढ़ते हैं हम लोग इसके बारे में जानते हैं। देखिए जैसे ग्रेविटी इज ऑलवेज, अच्छा देखिए एक बात बताइए, ग्रेविटी क्या होता है? ऑलवेज अट्रैक्टिव, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्या होता है? अट्रैक्टिव या रिपल्सिव। अट्रैक्टिव कब? जब अनलाइक चार्ज हो, और रिपल्सिव कब? जब लाइक चार्ज हो, ठीक है ना। अगला देखिए, देखिए कितना स्ट्रांग होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स, समझिएगा कि when we hold a book in your hand, in our hand, we are balancing the gravitational force on the book due to the huge mass of the earth by the normal force. हम लोग हाथ के द्वारा लगाए गए नॉर्मल फोर्स से, अब नॉर्मल फोर्स क्या होता है वो समझ में आएगा, फिलहाल इतना समझिए कि मान लीजिए ये आपका हाथ हुआ और इसके ऊपर कोई बुक रखा हुआ है, ठीक है, तो आपका नॉर्मल फोर्स कहाँ से लग रहा है? नीचे से ऊपर की तरफ लग रहा है, इसको रोके हुए आपके हाथ पे, ठीक है ना, और ऊपर से क्या लग रहा है? ग्रेविटी लग रहा है, ठीक है ना। The latter is nothing but the net electromagnetic force between the charge constituent of our hand and the book. जो आपका चार्ज कंस्टिट्यूएंट है आपके हाथ पे लगा हुआ है या बुक पे जो लगा चार्ज है उस पर, उसके कॉन्टेक्स्ट में जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो इतना ज़्यादा है कि अगर उसको हटा लिया जाए, ठीक है, अगर उसको हटा लिया जाए तो आपका क्या हो जाएगा, किसी भी बलवान आदमी का भी हाथ जो है मुड़ जाएगा, क्रम्बल हो जाएगा एक छोटा सा पंख उठाने में। सोचिए ना कि एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स ग्रेविटी फोर्स इतना इतना ज़्यादा कैसे है, क्या समझ में आता है कि अगर वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स आपके हाथ के चार्ज और बुक के चार्ज में ना रहे तो एक किस-, किसी भी स्ट्रॉन्गेस्ट आदमी का हाथ मुड़ जाएगा उस फोर्स की वजह से, ग्रेविटी के फोर्स की वजह से, अगर वो सिर्फ एक पंख भी उठाए, फेदर भी उठाए तब भी। Indeed to be consistent in that circumstance we our self would crumble under your own weight. और ऐसा हुआ, अगर ऐसा अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स नहीं लग रहा होता तो हम लोग खुद के वेट से क्रम्बल हो जाते, यानी कि ममरा जाते। ममरा जाते समझ रहे हैं ना, चलिए ममोरा आती है हम लोग के अंदर। अगला बात करते हैं आपको, आपको स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स के बारे में। देखिए क्या होता है, the strong nuclear force binds proton and neutron in nucleus. Nucleus में बाइंड करने के लिए क्या होता है, बाइंडिंग एनर्जी जो लगता है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स प्रोवाइड करता है। It is evident that without some attractive force, किसी बिना अट्रैक्टिव फोर्स के बिना, a nucleus will be unstable due to the electrical repulsion between the proton. Proton के बीच में जो इलेक्ट्रिकल रिपल्सन, रिपल्सन होगा उसके वजह से जब आपका न्यूक्लियस है वो स्टेबल नहीं हो पाएगा अगर ये अट्रैक्टिव फोर्स ना लग रहा होता तो। This attractive force can not be gravitational since force of gravity is negligible. ये जो अट्रैक्टिव फोर्स है वो ग्रेविटेशनल तो नहीं हो सकता क्योंकि इसका जो ग्रेविटी का जो फोर्स होता है वो नेग्लिजिबल होता है compare to electric force. Electric force के अकॉर्डिंग जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स है वो क्या है, नेग्लिजिबल है।
A new basic force must therefore be invoked, कोई एक नया बेसिक फोर्स जरूर इन्वोक कर रहा है इसमें। And the strong nuclear force is the strongest of all fundamental force. जितना फंडामेंटल फोर्स है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है, सबसे स्ट्रॉन्गर जो है आपका न्यूक्लियर फोर्स है, strong nuclear force. It is about 100 times the electromagnetic force in strength. Electromagnetic force से 100 गुना ज़्यादा इसका स्ट्रेंथ होता है। It is charge independent and act equally between a proton and a proton और neutron and neutron and proton and neutron. ये जो चार्ज इंडिपेंडेंट होता है और इक्वली एक्ट करता है, या तो प्रोटॉन प्रोटॉन लीजिए तब, या प्रोटॉन न्यूट्रॉन लीजिए तब, या न्यूट्रॉन न्यूट्रॉन लीजिए तब, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये चार्ज इंडिपेंडेंट होता है और इक्वली लगता है, ठीक है। Its range is however extremely small, लेकिन एनर्जी तो लगता है, हाई फोर्स है इसके पास, लेकिन इसका रेंज कम है, बहुत कम दूरी तक लग पाता है। इतना कम है कि वो ten to the power minus fifteen metre, यानी कि एक एटम के साइज में ही रह जाता है, ठीक है ना। It is responsible for the stability of nucleus, तो ये न्यूक्लियस को स्टेबल करने में ही काम आता है। The electron, it must be noted, does not experience the force. जो इलेक्ट्रॉन होगा उसका फोर्स नहीं देख पाता है, नहीं एक्सपीरियंस कर पाता है, ठीक है। Recent development have however indicated that proton and neutron are built of out of still more elementary constituent called quarks. जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है are built out of still more elementary constituent, ये जो है ना एक एलिमेंट्री कंस्टिट्यूएंट से बने हैं, इसका नाम होता है क्वार्क्स। क्वार्क्स के अंदर से निकलते हैं आपका प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ठीक है। अगला देखते हैं आपका वीक न्यूक्लियर फोर्स। देखिए क्या होता है, the weak nuclear force appears only in the certain nuclear process such as beta decay of nucleus. जब बीटा डीके होता है न्यूक्लियस का तब आपको वीक न्यूक्लियर फोर्स दिखाई देता है। ये बीटा डीके अल्फा डीके क्या है, जब पढ़िएगा क्लास ट्वेल्थ का न्यूक्लियाई चैप्टर, इसमें आपको पढ़ना है रेडियो एक्टिविटी, या क्लास 11th का न्यूक्लियर केमिस्ट्री, तो आपको समझ में आएगा इसके बारे में, ठीक है। In beta decay the nucleus emits an electron and uncharged particle called neutrino. जब बीटा डीके होता है तो न्यूक्लियस जो है एक इलेक्ट्रॉन निकालता है और साथ में एक न्यूट्रिनो निकालता है। The weak nuclear force is not as weak as gravitational force. ये वीक होने के बावजूद भी ग्रेविटेशनल फोर्स से तो स्ट्रांग है, but much weaker than the stronger nuclear force and electromagnetic force. But electromagnetic force के कंपेरिजन में और न्यूक्लियर फोर्स के कंपेरिजन में स्ट्रांग वाले का बहुत ही एक वीक होता है। The range of weak nuclear force is exceedingly small and the order ten to power minus sixteen metre. A strong nuclear force ten to power minus fifteen metre and weak nuclear force ten to power minus sixteen metre, मतलब और छोटा इसका रेंज होता है। इसीलिए न्यूक्लियर फोर्स आपको उतना इफेक्ट नहीं कर पाता है क्योंकि इसका रेंज बहुत छोटा है, रेंज बहुत कम है। समझ में आया? So this is all the fundamental force we are talking about. Thank you so much for watching. Keep learning, do subscribe my channel, share if you want to share, and thank you so much. And if you really like this session, hit a like button, and if you are in doubt, then you can ask on 7488654738. Thank you so much for watching. We'll meet in next, next video. Thank you so much.